अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए चने की दाल की बर्फ़ी बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चने की दाल की बर्फ़ी बनाने के लिए ये हमने एक कप भीगी हुई चने की दाल ली है। इसे हमने दो घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अब हम इसमें दो कप दूध ऐड करेंगे और इसे बॉईल होने के लिए रखेंगे। तो देखिए कवर करके इसे तीन चार सीटी आने तक हम पकाएंगे। ये हमने एक कप शुगर ली है, जिसे हम दो कप दूध मिलाकर रखेंगे। दूध हम इसमें ऐड कर रहे हैं ताकि ये अच्छे से दोनों चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। ये अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो दाल उबल चुकी है, इसे हमें ग्राइंड करना है। तो देखिए इसका बारीक पेस्ट हम बना चुके हैं। ये हमने गैस पर कढ़ाई ली है, गैस की फ्लेम हमने लो कर दी है। इसे हमें लो फ्लेम पर ही धीरे धीरे से भूनते रहना है। दाल को हमें एकदम लो फ्लेम पर इसलिए भूनना है, दाल बहुत तेज़ी से तली में लगने लगती है। इसे इसी तरह से चलाते हुए हमें भूनते रहना है। हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। तो देखिए दाल तली में लगने लगी है, अब ये भुनने लगी है। अब हम इसमें जो हमने दूध और चीनी का मिक्स बनाया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम अभी भी हमें एकदम लो पर ही रखनी है। तो देखिए इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। इसे इसी तरह से हमें मिक्स करते रहना है। अब हम इसमें वन टीस्पून हरी इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसमें हम देसी घी भी ऐड करेंगे। देसी घी हमें थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, जितनी ज़रूरत होगी हम उतना इसमें देसी घी ऐड करेंगे। इसे हम विस्क की हेल्प से इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और गैस की फ्लेम अभी भी हमें लो ही रखनी है। इसे हमें लो फ्लेम पर ही इसी तरह से चलाते हुए भूनना है।
अब इसकी कंसिस्टेंसी एकदम थिन हो गई है, हमें इसे गाढ़ा होने तक इसी तरह चलाते हुए पकाते रहना है। इसी तरह से चलाते रहिए और इसे धीरे धीरे से आप भूनते रहिए। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आप थोड़ी, थोड़ा मीठा तेज़ खाते हो तो थोड़ी सी आप इसमें बढ़ा सकते हैं। हमने इसमें सिर्फ एक कप शुगर ली है। तो देखिए गाढ़ा होने लगा है और भुनने लगा है। इस पॉइंट पर हमें इसे इसी तरह से मिक्स करते रहना है, नहीं तो ये तली में आपका लगने लगेगा। जब ये अच्छी तरह से भुन जाएगा तो ये कढ़ाई की जो तली है उसे ये, उससे ये अलग हो जाएगा। हमें इसमें घी थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा सा हम इसमें घी और ऐड करेंगे। बर्फ़ी हम दो कलर की बनाएँगे, एक हम ब्राउन कलर में रखेंगे और एक में हम ग्रीन कलर ऐड करेंगे और हम ग्रीन कलर की बर्फ़ी बनाएँगे। तो देखिए ये अच्छी तरह से भुनने लगा है। इसने तली को बिल्कुल छोड़ना शुरू कर दिया है। ये एकदम तैयार है। अब हम इसमें आधे बैटर में हम कलर ऐड करेंगे। ये एक कटोरी में हमने आधी चम्मच ग्रीन फ़ूड कलर लिया है। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और आधे बैटर में हम इसे मिला लेंगे। ये हमने आधा बैटर कर लिया है। इसमें हम ये अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ी सी देर बस एक दो मिनट के लिए हम इसे और भूनेंगे ताकि फूड कलर जो है इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत सा कलर इसमें आ चुका है। इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। जब तक ये भुनता है तब तक हम अपनी प्लेट्स जो हैं वो भी ग्रीस कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसे बस चलाते रहना है, हमें इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये तली में लग जाएगा। ये हो चुका है। गैस की फ्लेम हमने अब ऑफ़ कर दी है। प्लेट्स हम अपनी ग्रीस कर लेते हैं। हमने देसी घी से दोनों प्लेट्स ग्रीस कर ली हैं। इसमें हम बर्फ़ी के बैटर को जमाएंगे। आधा घंटे के लिए हमें इसे फ्री फ्रीज़र में रखना है।
ये इसमें हम अच्छी तरह से सेट कर देंगे और इसे सफ़ेद तिल और कटे हुए बारीक बादाम से हम इसे गार्निश करेंगे। इसे हमें आधे घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में सेट होने के लिए रखना है। इस तरह से अच्छे से इसे सेट करेंगे और ग्रीन वाले बैटर को भी हम इसी तरह से दूसरी प्लेट में सेट कर लेंगे। अब इस पर सफ़ेद तिल और कटे हुए बारीक बादाम हम लगाएंगे। इस तरह से तिल हम चारों तरफ इसके लगा देंगे। अब इसे आधा घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में हम सेट होने के लिए रख देंगे। तो देखिए एकदम सेट हो चुका है। अब हम इसे कट करेंगे। आप अपने मनपसंद साइज़ में इसे कट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा सेट हो चुका है। इसी तरह से हम ग्रीन वाले भी इसी तरह से हम कट कर लेंगे। अब हम इसे आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो लीजिए, मज़ेदार सी चना दाल की बर्फ़ी बनकर तैयार है। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।